जो लड़कियों को ऐसे बोलते हैं बेटा सेक्योरिटी है, बेटा मत करो। उनके लिए मैं सेजल कुमार का एक इक्जामपल देना जाता हूँ है। आपको पता है सेजल कुमार, मेरे ख्याल से मतलब मैंने जितना सुना है वो जैपुर के कॉलेट से निकली हुई लड़की है, सिंपल, और उसका ये और ना वो इतनी कॉमन दिखती है, कोई इतनी स्मार्ट नहीं है, आपको पता होना चाहिए, बड़ी कॉमन सी लड़की है, कि नहीं सेजल, लड़कियों की सिक्योरिटी इंडिया में ठीक नहीं है, तुम मत करो, तो क्या सेजल इतनी बड़ी ब्रैंड बन पाती, मैं आपको बता देता हूँ, सेजल कुमार का टिक माक लगवा है, 1.34 मिलियन सब्सक्राइबर है, और मैंने इसके टैलेंट को देखा की में है, लड़कियों को कोई खा जाएगा, तो सेजल कुमार आपके लिए बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है। जो लड़के को वो शायद जानती भी नहीं है, love marriages बहुत कम होती है, इंडिया में arranged marriages होती है, वो पता नहीं लड़का कैसा है, क्या करता है, क्या नहीं करता, बाद में पता लगता है कि कुछ भी problem हो गई, तो लड़की बिचारी कहने से डरती है, वो सहती रहती है, घर पे कभी साज से problem, कभी रिष्टेदारों से problem, कभी पती से problem, बिचारी वो कुछ नहीं बोलती है, लेकिन अगर वही लड़की कमाना जानती हो, तो वो क्या ये सब problem, ये सब problem सहेगी, नहीं, आज लड़कियों को कमाना, सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है, और मुझे अपसोस होता है कभी कभार, कि लड़कियों को डराया जाता है, security के नाम पर इंडिया में, कि तुमारी security नहीं है, यार क्या सेजल कुमार, she's a big brand, और मैं आपको लाइन से बहुत सारी लड़किया दिखा दूँ, जो कि इंडिया में बहुत बड़ी brand है, तो क्यों लड़किया डरती है, आज मैं इसकी income बदा देता हूँ, most probably, almost पूरे साल भर में, ये 4-5 करोड रुपया, individually कमा लेती है, brand collaborations है, अब आप बताओ, और ये लड़की कितने साल की है, और ये college से कमा रही है, तो क्यों हम लड़कियों को डराते रहते हैं, तो इनको अपना ideal बनाओ, कहां पर ऐसे लोग जो आपको डराते रहते हैं, उनको आप लोग ideal बना के बैठे हैं,